कुली वाड़ा क्षेत्र के विदायक कैप्टन तमिल सिल्वन की ओर से रान फॉर यूनिटी एक तद्धावड का आयूजन किया गया तीन किलोमीटर के इस दोड़ की शुरुवात सांसद के रीट सुमय याने हरी जंडी दिखा कर की एक भारत आज एक नया इतियास निर्मान कर रहा है 1947 में सरदार पटेल ने देश को एक किया आज विश्व की सबसी उची प्रतीमा हमारे प्रदान मंत्री वो भी छोटे सरदार ये है आज उसका इनोगुरेशन करने जा रहे है मुंबई में सरदार पटेल जी को विनम्र स्मरनांजली के निमिता आज मेरे साथी विदायक कैप्टन स्तमील सेलवन ने ये एकता दोड रखी है देश आज एक है और देश आज विश्व का पहले क्रमांग का देश बनने की दिशा में दोड रहा है जिसने देश को एक किया है हो सकता है सत्ताधारी कुछ साल तक कोई परिवार उनको भुलाने की चेश्टा कर रहा था जिस परिवार ने देश पर 50 साल राज किया उसने सरदार पटेल की स्मूरूती को विश्मूती करने का प्रयास किया लेकिन हिंदुस्तान सरदार वल्लब पटेल को हमेशा याद रखेगा याद रख रहा है अज नरेंद्र मूदी हुना एक बार हिंदुस्तान को जिसने एक किया उस सरदार पटेल की सबसें उची प्रतिमा लेकर देश गौरव अनुभव कर रहा है इंदुस्तान का सगेंड आइनमेन आफ इंडिया पंदप्रसान साफ ने है आदेश साफ का काश्मीर टुक कन्या गुमरी तक आज जो इंदुस्तान आप लोग देख रहा है महीं देख रहा है इनका मूल कोन है सर्दार वलबबाई पटेल साफ ने समुंदर का किनारे कन्या गुमरी से लेकी काश्मीर तक इंदुस्तान को एकरित किया इसलिए उनको आइनमेन आफ इंडिया अभी वो देश को समालने वाला सेगेंड आइनमेन आफ इंडिया पंदप्रदान अरेंदर मोधी साफ सर्दार वलबबाई पटेल साफ का जो रन फार इनिटी प्रोग्रम यह प्रोग्राम अर विदायक अर कार्परेटर अर कास्तार क्रीट सोमया साथ यहाँ पर आया बहुत-्बहुत साथ को मैं दनिवाद देता हूँ इवाँ पीडी से लेगी, स्पोर्ट्समेन से लेगी, मैला से लेगी, स्कूल का पच्छे तक यहां पर है, टैक्सी ट्राइवर है, गेस वाला है, यह यूनिटी है, देश को आए बढ़ाने का विशह है, सन्मानिय पंदप्रदान साब जो कर रहा है, हम लोग साथ में यह वि और वोग साथ में लूबागा है, स्जूमी से लेगी, स्ञे के ले राऊंदल में यह सूनेचे लूबार छेपी ग्वास्त good yes long